Physics Gyaan mukesh Nayak channel पे मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, आपको पता है कि ये कम समय वाली सीरीज है, ज्यादा स्प्रेड करो बच्चों। अगर मुझे सपोर्ट मिलता है बहुत ही बढ़िया बढ़िया चीज आपके सामने मैं प्रेजेंट करने वाला हूं। प्लीज शेयर करना है, लाइक करना है और न्यू है तो चैनल का सब्सक्राइब भी करना है। चलो आज बात करते हैं vehicle on banked road. जब रोड पे गड्डी होती है हमारी गड्डी, हाँ सर ये देखो ये गड्डी हमारी इस रोड पे खड़ी है, बैंक रोड पे, पता है ना बैंक रोड। तो यहां पे डिटेल में लेक्चर देखना देख सकते हो और वन शॉट ज्यादा देखो बच्चों, वन शॉट के ऊपर फोकस करो। ये गड्डी का मास है यम और इसका जो वेट होगा नीचे वर्टिकली इसे यम जी। अब ये रोड इसके ऊपर कोई फोर्स लगाएगा, इसने लगाया तो ये रिप्लाई तो देगा भैया, तो रिप्लाई देने से उसको कहते हैं नॉर्मल। क्या कहते हैं बच्चों? नॉर्मल। अब ये नॉर्मल के दो कंपोनेंट हो गए, क्योंकि ये ऐसा है तो इसके एक कंपोनेंट होगा यहां, इसके साथ एंगल एन कॉस थीटा, ये एन का कंपोनेंट है, लेकिन जिसके साथ थीटा वो कॉस थीटा, और यहां पे जिसके साथ नहीं थीटा वो होगा साइन थीटा, पता है ना आपको, मतलब साइन अपोजिट ये भी कर सकते हैं आप, ठीक है। ये होगी आपकी डायग्राम तैयार। यहां पे सेंटर ऑफ मास होगा इस गड्डी का, यहां पे एंगल होगा बच्चों, बात समझ में आ रही है। चलो एन कॉस थीटा ये इसको बैलेंस कर रहा है, देखो ये इसको बैलेंस कर रहा है एक दूसरे को, तो एम जी लिख सकता हूं बच्चों। और ये एन साइन थीटा क्या कर रहा है, उसको नीचे ला रहा है, मतलब सेंटर की तरफ लाने की कोशिश कर रहा है, तो centripetal force M V square divide by R. कुछ लोग लिखेंगे बच्चों एम आर ओमेगा स्क्वायर, वो भी सही है, गलत नहीं, लेकिन मुझे वी निकालनी है यहाँ पे। मेरा उद्देश्य ये है बच्चों कि वी निकालना है, सबसे मेन उद्देश्य है। पहले tan theta निकालते चलो, इक्वेशन वन ये equation two, second by first करते हैं, sine theta N cos theta, बात समझ में आ रही है। इसका इक्वेशन है M V square by R और इसका जो है बच्चों एम जी, एन से एन को मार दो, एम से एम मार दो, साइन बाय कॉस क्या होता है tan theta V square by R G. मेरी बात समझ में आ रही बच्चों? ये मुझे tan theta यहां पे मिल रहा है फिलहाल में, लेकिन आप लोगों को अगर स्पीड निकालनी है, ये है ना सेफ स्पीड कितनी है, तो इसको इधर लेके जाओ बच्चों, तो ये होगा आर जी टैन थीटा, ये we square था, ये स्क्वायर गया तो ये रूट में आ गया, खत्म किस्सा बच्चों, है ना। किसी ने थीटा निकालने के लिए कहा तो theta is equal to tan inverse, ये होगा बच्चों V square by R G. कितना इजी है मुझे बता बोला, क्यों बच्चे डरते, मुझे यही समझ में नहीं आता है फिजिक्स में। कुछ नहीं बच्चों, इन डायग्राम को समझो, ये इसको बैलेंस कर रहा है इसलिए इक्वल टू लिखना है। ये किसको बैलेंस कर रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स को। डिवाइड किया मैंने दोनों इक्वेशन को तो tan theta मिल गया, बस ये मिल गया तो कुछ नहीं, इसको इधर लेके जाओ तो थीटा मिलेगा, v को निकालना है तो इधर लेके जाओ इसको, खत्म किस्सा यार, कुछ नहीं। अब नेक्स्ट है हमको अपर स्पीड, मतलब ज्यादा स्पीड रही तो क्या हो सकता है। डायग्राम वही, सब कुछ वही है बच्चों, ठीक है। ये देखो वेट होगा नीचे, इसके कारण ये रोड लगाएगा इसके ऊपर नॉर्मल फोर्स, इसके कंपोनेंट होंगे दो, यहाँ पे थीटा है जिसके साथ थीटा, ये एन का कंपोनेंट इसलिए एन कॉस थीटा, ये भी एन का कंपोनेंट है, ये एन साइन थीटा है ना। देखो ये ऊपर गया तो अपोजिट होगा, हो गया खत्म किस्सा। अब अपर स्पीड, अपर स्पीड समझते हो बच्चों, अपर स्पीड का मतलब ज्यादा, बहुत ज्यादा स्पीड है, ज्यादा स्पीड है तो क्या होगा बच्चों, आपको पता है कि ये जो है रोड, ये मेरी गड्डी इधर जाना चाहिए, रोड के नीचे जाना चाहिए, और इसको बचाने की कोशिश करेगा। फ्रिक्शन रिलेटिव मोशन को अपोज करता है, मतलब मेरी गड्डी इधर जाएगी, मैं इधर अपोज, देखो मेरा हाथ इधर जा रहा है, अपोज नीचे हो रहा है ना, अपोजिट, तो गड्डी तो इधर जाना चाहती है, मैं अपोज में ये फ्रिक्शन फोर्स है, कौन सा, टायर का एंड रोड का फ्रिक्शन। इसके भी दो कंपोनेंट होंगे भाई लोग, अरे इसके भी एक कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट होगा ये, यहां पे थीटा, जैसे ये थीटा है तो यहां थीटा होगा, और यहां जिसके साथ थीटा वो होता है कॉस थीटा होता है, लेकिन यस लिखूंगा स्टैटिक फ्रिक्शन है। अब ये साइड इसके अपोजिट होगी ना, तो यहां पे होगा एफ साइन थीटा, लेकिन ये स्टैटिक फ्रिक्शन के कंपोनेंट है, ये नॉर्मल के कंपोनेंट है। ये समझ में आ गया ना। अब मुझे बताओ बच्चों, सिंपल सी बात है, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये दो फोर्स एक जगह पे है, कौन कौन से, और ये सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, मतलब बच्चों यहां पे N sine theta plus F S cos theta is equal to M square divide by R लिख सकता हूं क्या? देखो ना एक ही लाइन पे ना, ये और इसका दोनों का डायरेक्शन सेम है, N sine theta plus F S cos theta दिखाई तो दे रहा है, दोनों एक जगह पे। तो चलो इक्वेशन नंबर वन हो गया बच्चों। अब देखो ये एक दूसरे के अपोजिट है, या दोनों देखो एक लाइन पे है, यहां पे एन सॉरी यहां पे F S sine theta plus M G ये इक्वल टू है, देखो ये दोनों एक ही लाइन पे है और ये इसके अपोजिट, मतलब इसको बैलेंस कर रहा है, तो ये एन कॉस थीटा लिख सकता हूं। तो आपको समझ में आता होगा बच्चों, एफ एस ये बेस है बोला, yes sine theta minus N cos theta, ठीक है यार, ऐसे करने से अच्छा है कि मुझे एम जी निकालना है तो एम जी इधर डाल देता हूं, ये इसको इधर लाता हूं, देखो एन कॉस थीटा ये इधर लेके आ रहा हूं minus F S sine theta. मेरी बात समझ में आती होगी बच्चों। देखो इसको यहीं रखा है, इसको इधर लेके गए तो माइनस होगा, देखो इसमें से माइनस, इक्वेशन नंबर टू। चलो सेकंड बाय फर्स्ट करते हैं, वी निकालना है तो, तो सेकंड है मेरे पास M V square by R divide by M G, है ना। फर्स्ट बाय सेकंड हो रहा है क्या? हाँ फर्स्ट बाय सेकंड। देखो ये N sine theta F S cos theta divided by ये इक्वेशन है N cos theta minus F S sine theta. बात समझ में आ रही है बच्चों? एम से एम को मार दो तो V square by R G बच रहा है, डिवाइड का डिवाइड मल्टीप्लाई होता है। इसको हर इसको एन साइन थीटा को एन कॉस थीटा से मल्टीप्लाई करो सबको, एफ एस कॉस थीटा को क्या करना है एन कॉस, देखो सबके साथ करना पड़ेगा, एक को नहीं कर सकते। N cos theta divide by N cos theta से हर टर्म को डिवाइड करना है, F S sine theta divide by N cos theta. बात समझ में आ रही है? एन से एन मर गया, एन कॉस से एन कॉस मर गया बच्चों, तो V square by R G. ध्यान देना है अभी, साइन बाय कॉस होता है हमारे इधर, टैन सर हमारे इधर भी होता है। कॉस से कॉस मर गया, एक फ्रिक्शन का फार्मूला पता होना चाहिए, एफ एस बाय एन, इसको कहते हैं कोएफिशिएंट्स ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन। तो इसको यहां पे प्लस है म्यू एस डिवाइडेड बाय यहां पे one minus F by N, कौन है बच्चों? Mu, sine by cos tan है। बात समझ में आ रही है? अगर इसको इधर भेजते हो वी स्क्वायर आर जी, इसको ब्रैकेट में रखते हैं tan theta plus mu S divide by one minus mu S tan theta. बात समझ में आ रही है बच्चों? मुझे बताओ इसका स्क्वायर गया तो रूट में आएगा कि नहीं? बस हो गया बच्चों, ये है हमारी मैक्सिमम स्पीड। यहां पे, यहां पे रोड पे मैक्सिमम स्पीड कितनी हो सकती है, ये इसका फार्मूला है। बात समझ में आ रही है? मैक्सिमम स्पीड रहे, अपर स्पीड बोलते हैं इसको। सेम टू सेम बच्चों, अगर लोअर स्पीड रही तो क्या करेंगे, ये गड्डी नीचे आने की कोशिश करेगा, फ्रिक्शन इधर लगेगा, इधर ये फ्रिक्शन लगेगा, सही है। ये कंपोनेंट इधर होगा तो इसको कहेंगे एफ एस कॉस थीटा, जिसके साथ थीटा हो कॉस थीटा, और यहां पे ये कंपोनेंट पे एफ एस साइन थीटा होगा। समझे आप? क्या होगा जहां पे बच्चों, यहां पे एक बात ध्यान रखना है, जहां प्लस है वहां माइनस, देखो माइनस के जगह पे प्लस। आप लोअर लिमिट की बात कर रहे हैं, किसकी? लोअर लिमिट की बात कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है बच्चों? यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, तो यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, यहां पे माइनस, यहां पे प्लस, खत्म किस्सा। क्यों बच्चों? इसका रीजन समझना कि ये मिनिमम के लिए होगा हमारे लिए, और मैक्सिमम के लिए मैंने फार्मूला लिखा था अभी के अभी, root of R G tan, है ना, यहां पे tan theta plus mu S divide by one plus one minus mu S tan theta. एक बात समझो बच्चों, आपको मैक्सिमम चाहिए तो न्यूमरेटर बड़ा होना चाहिए ना, प्लस, और न्यूमरेटर, सॉरी न्यूमरेटर बड़ा, डिनोमिनेटर छोटा होना चाहिए। अरे अपर बड़ा होना चाहिए, प्लस होना चाहिए, तो बड़ी वैल्यू होगी। अगर यहां पे न्यूमरेटर छोटा है तो मिनिमम होगी ना। तो ये तीनों फार्मूले आप लोगों को याद रखना है, बस ज्यादा नहीं बताऊंगा। ये क्वेश्चन आपको चार मार्क और three mark depending upon paper setter पे डिपेंड होता है, लेकिन चार मार्क के लिए मैक्सिमम आने के तीनों क्वेश्चंस आ गए, एक दो तीन जो बताए, तो चार मार्क के लिए आने के चांसेस। चलो बेस्ट लक, शेयर करना ज्यादा से ज्यादा, लाइक करना, और न्यू है भैया वीडियो को सब्सक्राइब भी करना। चलो थैंक यू.